नमस्कार and welcome you all at Sahchar current affairs an initiative of BPSC concept वाला। मैं पवन कुमार करवाऊंगा आपको आज का current affair. Let's start the video. सबसे पहले क्वेश्चन है हमारे पास, when is world cancer day celebrated globally? तो इसका करेक्ट आंसर है आपके पास चार फरवरी। ठीक है, तो ये इसका सही आंसर है, चार फरवरी को देश में और वर्ल्ड में मनाया जाता है वर्ल्ड कैंसर डे। तो यहाँ देखते हैं हम लोग कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट। यहाँ पे हम देख सकते हैं इसका जो आ, मतलब इसको सेलिब्रेट करने का मेन ऑब्जेक्टिव है वो यही है ताकि इससे हम देश में और लोगों के प्रति आ, लोगों के मन में अवेयरनेस को जगा पाएँ कैंसर के प्रति, कि उनको एक तरह से सजग रहना चाहिए। इस बार की जो थीम है 2024 की, तो ये है आपकी close the care gap, everyone deserves access to cancer care. Okay, तो ये थीम है, इसको याद रखिएगा। यहाँ पे लोगो है इस बार का और ये पोस्टर बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, when is the international day of human fraternity observed? तो इस डे को भी हम लोग चार फरवरी को ही सेलिब्रेट करते हैं अगेन। तो ए इसका करेक्ट आंसर है। फैक्ट में हम यहाँ पे देख सकते हैं हर साल चार फरवरी को मनाया जाता है इंटरनेशनल ह्यूमन फ्रेटर्निटी, यानी कि मानव बंधुत्व। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो international day of human fraternity was established by United Nations General Assembly. दिसंबर 2020 को इसकी स्थापना की गई थी और तभी से इसको हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे चीज़ें दे दी गई हैं आपको हिंदी में, ये तीनों दोनों पॉइंट आपके यहाँ पे हिंदी में मेंशन है। अगला यहाँ पे मैंने कुछ एक तरह से लिस्ट कर ले लगा दिया है और ये अभी तक का अपडेटेड है, तो उसको आप यहाँ से देख सकते हो। जैसे 26 जनवरी को 2024 को अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस हमने सेलिब्रेट किया था और इस बार की थीम थी customs engaging traditional and new partners with purpose. अगला डे भी आपका 26 जनवरी है जिसको सेलिब्रेट किया था हमने, आ, हमारा जो गणतंत्र दिवस, इसको हम सेलिब्रेट करते ही हैं। तो डेवलप्ड इंडिया और भारत लोकतंत्र की जननी इस बार की थीम है। 25 जनवरी की बात करते हैं तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस होता है और इस बार की थीम थी nothing like waiting I vote for sure. इसके अलावा 25 जनवरी को एक और डे होता है राष्ट्रीय पर्यटन दिवस। तो इस बार की जो थीम थी वो थी stable journey timeless memory. Next आपके पास ट्वेंटी फोर्थ जनवरी है और अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हम मनाते हैं इस दिन, लर्निंग फॉर लास्टिंग पीस। इसके अलावा 15 जनवरी भारतीय सेना दिवस इन सर्विस ऑफ नेशन इस बार की थीम है। 12 जनवरी की बात करेंगे तो राष्ट्रीय युवा दिवस हम सेलिब्रेट करते हैं, arise awake and realise the power of power you hold. इसके अलावा है हमारे पास 10 जनवरी विश्व हिंदी दिवस, इस बार की थीम थी Hindi bridging traditional knowledge and artificial intelligence. तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए, इसको आप ध्यान रखेंगे। चार फरवरी को मनाते हैं हम लोग विश्व ब्रेल दिवस, empowering through inclusion and diversity. तो यहाँ पे ये दो मतलब 2024 का मैंने सारा अपडेशन कर दिया है थीम्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ है, मध्य पाषाण युग के शैल चित्रों की खोज हाल ही में किस राज्य में की गई है? तो उसका करेक्ट आंसर आपके पास है Telangana. Okay, A is the correct answer. इसके अलावा यहाँ पे हम कुछ चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। Mesolithic rock painting were recently discovered at Seethamma Lodhi Gutti Singaram in Telangana. यहाँ का एक डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ पे कुछ आपके मेसोलिथिक रॉक पेंटिंग पाए गए हैं। पेडापल्ली डिस्ट्रिक्ट है तेलंगाना का, वहाँ की ये न्यूज़ है। तो ये एक हिलॉक एरिया है और यहाँ पे डेंस फॉरेस्ट आपके पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास, ये जो दीवार है जिस पे हमारे को मेसोलिथिक रॉक पेंटिंग मिली है, ये एक हज़ार फुट लंबी है और पचास फुट ऊंची सैंड स्टोन की रॉक है, जिसपे हमारे को एंशिएंट वर्क का एक्सटेंसिव नेचर वर्क देखने के लिए मिलता है। मेसोलिथिक पीरियड की बात करें तो ये है आपका बारह हज़ार से दस हज़ार साल पहले का समय। और और जैसा कि हम लोग जानते हैं मेसोलिथिक है तो ये आपका पैलियोलिथिक यानी कि स्टोन एज और नियोलिथिक, जहाँ पे आपका आग का आविष्कार हो गया था, स्टोन एज इसको बोलते हैं, नियोलिथिक बोलते हैं, उसके बीच का ये टाइम पीरियड था। तो इसको मध्य पाषाण काल हम हिंदी में बात करते हैं। यहाँ पे चीज़ें दी गई हैं आपकी हिंदी में, चारों पॉइंट आपके मेंशन हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है यहाँ पे, digital detox initiative recently seen in the news is associated with which work, which state? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास है कर्नाटका। तो कर्नाटका की सरकार ने इस पहल की शुरुआत की है डिजिटल डिटॉक्स। इसके बारे में देखते हैं यहाँ पे डिजिटल डिटॉक्स ये initiative है कर्नाटका गवर्नमेंट का और यहाँ पे दो संस्थाएं हैं, ए आई जी डी एफ और निमहांस। इनके कोलैबोरेशन से मेंटल हेल्थ के चैलेंजेस को ध्यान रखते हुए टेक के ओवर यूज़ को कम करने के लिए इस initiative की शुरुआत की गई है डिजिटल डिटॉक्स। इसके अंदर हम लोग प्रमोट करेंगे रेस्पॉन्सिबल गेमिंग प्रैक्टिसेस को, क्योंकि सरकार और हम सब लोग जानते हैं कि हम गेम्स को पूरी तरह से एलिमिनेट नहीं कर सकते, हम बस उसको रेगुलेट कर सकते हैं। तो उसी के उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए प्रमोट करा गया है रेस्पॉन्सिबल गेमिंग प्रैक्टिसेस को, जिसके थ्रू हम करेंगे डिजिटल डिटॉक्स लोगों के अंदर, बच्चों के अंदर, ताकि वो एक उज्जवल भविष्य की तरफ जा सकें और उनको किसी भी प्रकार की टेक की एक तरह से लत ना लगे। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे चीज़ दे दी गई है आपको हिंदी में। अगला आपके पास है यहाँ पे, what is fentanyl recently mention in the news. तो फेंटेनिल क्या है? ये एक टाइप का ड्रग है, इस हिसाब से ए आपका सही आंसर बन जाता है। यहाँ पे देखते हैं इसके बारे में अपनी नेक्स्ट जानकारी क्या-क्या है। यहाँ पे इसकी फ़ोटो देख सकते हो, फेंटेनिल ड्रग ये सिट्रेट के फॉर्म में मिलता है। यहाँ पे ये जो दो लोग आप देख रहे हो, दुनिया की दो सबसे बड़ी ताकतें, इन दोनों ने मिलकर के इस ड्रग को स्टॉप करने के लिए एक टीम के रूप में अपने आप को गठित किया है और अब मिलकर के यूएस और चाइना इस ड्रग को फिनिश करेंगे, इसके यूज़ को जब बहुत हद तक कम करने का प्रयास करेंगे। ये जो ड्रग है ये अमेरिका के अंदर बहुत ज़्यादा चिंता का विषय बन गया है। क्यों बन, बन गया है? क्योंकि ये हेरोइन से 50 गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। तो आप समझ सकते हो हेरोइन अपने आप में एक खतरनाक ड्रग है और उससे 50 गुना ज़्यादा खतरनाक है आपका फेंटेनिल सिट्रेट ड्रग। तो नशे के लिए इसका उपयोग बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। अमेरिका के अंदर इसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक खबरें आ रही हैं। चाइना का इसके साथ लिंक किया गया है और फेंटेनिल जो ड्रग है इसको ये एफडीए अप्रूव्ड है, लेकिन इसका इस्तेमाल दवाइयों में किया जाता है और लेकिन काला बाजारी के चक्कर में आप देख सकते हो, काला बाजारी के चक्कर में ही इसका उपयोग जो है वो नशे के तौर पे होने लगा है, जिसको लेकर के, अ, यूएस और चाइना ने मिलकर के इसको समाप्त करने का निर्णय लिया है। अगला देखते हैं, यहाँ पे दिया गया है, ये आपको हिंदी में दे दिया गया है सब कुछ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, according to the World Health Organization what is the projected percentage increase in new cancer cases by the year 2050। इसको अगर हम ध्यान रखें तो 77% का डेटा जो है ये अमेरिकन कंपनी है एक, उसने ये अनुमान लगाया है और बताया है कि 2050 तक 77% केसेस की वृद्धि देखने के लिए मिलेगी 2050 तक। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो उभर के सामने आई है। यहाँ पे आप देख सकते हो न्यू कैंसर केसेस जो प्रोजेक्टेड हैं वो 77% तक राइज कर सकते हैं 2050 तक, यानी कि 35 मिलियन नए केसेस देखने के लिए मिलेंगे। और डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर ये डेटा दिया गया है, यानी कि डेवलप्ड कंट्रीज़ में ज़्यादातर ये केस होंगे। की फैक्टर क्या बताया गया है, इसका रीज़न दिया गया है tobacco, alcohol, obesity, air pollution. तो डब्ल्यू एच ओ ने, अ, डब्ल्यू एच ओ की ये संस्था है International Agency for Research on Cancer, इसके द्वारा ये जो चीज़ें हैं ये बताई गई हैं, इसको आप ध्यान रखेंगे। ओके, यहाँ पे आपके पास ये हिंदी में। अगला क्वेश्चन हमारे पास है यहाँ पे, what is the theme of the Commonwealth Attorneys and Solicitor General Conference 2024। इसका आंसर है आपके पास cross border challenges in justice delivery. तो डी आपका सही आंसर है, इसको आप देख सकते हैं। इसके बारे में यहाँ पे देख सकते हैं पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया है आपका Commonwealth Legal Education Association Conference in New Delhi. तो नई दिल्ली के अंदर इसका जो उद्घाटन किया गया है, ठीक है, पीएम मोदी के द्वारा, और इसी को एक तरह से हम बोलते हैं आपका, अ, सॉलिसिटर जनरल सम्मेलन 2024। यहाँ पे आप देख सकते हो cross border challenges in justice delivery इस बार की थीम रखी गई है। Conference with attorneys general and solicitors from Commonwealth nations in Asia Pacific, Africa and Caribbean alongside international delegates. इन सभी लोगों ने आकर के इसके अंदर, अ, एक तरह से पार्टिसिपेट किया था और जो आपका क्रॉस बॉर्डर जो होते हैं उनके थ्रू एक तरह से हम लीगल सर्विसेज को पहुंचा सकें, एक दूसरे को समझ सकें और उनके चैलेंजेस को समझ करके जस्टिस को डिलीवर कर सकें। यही इस बार की थीम है, यही इस बार का उद्देश्य है। तो 3 फरवरी को नई दिल्ली के अंदर इसको एक तरह से पूरा किया गया है, यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं।
अगला यहाँ पे ये सब चीज़ें आपके पास हिंदी में दे दी गई हैं। अगला क्वेश्चन है, where is the mega exercise Vayu Shakti 2024 scheduled to take place? Correct answer आपके पास है Jaisalmer, C is the right answer. यहाँ पे है हमारे पास इसके, इसका डेटा। इंडियन एयरफोर्स की ये एक्सरसाइज है, लेकिन इंडियन एयरफोर्स इसको अकेले नहीं करती, वो इसको करती है इंडियन आर्मी के साथ मिल करके। तो अलॉन्ग साइड इसको आप कह सकते हो ये एक्सरसाइज इंडियन एयरफोर्स साथ में इंडियन आर्मी मिल करके करते हैं, दोनों एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं और युद्ध अभ्यास करते हैं। वायु शक्ति 2024 ये फरवरी 2017 को मेंशन है कि शेड्यूल्ड है, इस टाइम इसको पूरा किया जाएगा पोखरण रेंजेस के अंदर जैसलमेर राजस्थान में। लास्ट टाइम ये हुई थी आपकी 2019 में, फरवरी दो, फरवरी 16 2019 को इसको किया गया था। ठीक है, यहाँ पे चीज़ें दे दी गई हैं आपको हिंदी में। अगला क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पे, Which city hosted the International Conference on World Wetland Day? Correct answer आपके पास है इंदौर, यानी कि B is the right answer. तो यहाँ पे जो हमारे पास फैक्ट्स अवेलेबल हैं उसमें हम देख सकते हैं सेकेंड फरवरी को मनाते हैं हम लोग इंटरनेशनल वेटलैंड डे। तो इसी दिन आपका एक रामसर साइट है इंदौर की, अ, सिरपुर पॉन्ड, वहाँ पे इस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया गया। ठीक है, लोकेशन सारी ध्यान रखना, सिरपुर पॉन्ड जो है यहाँ पे इसकी इमेज दी गई है, यहाँ पे इसको एक तरह से ऑर्गेनाइज किया गया था कॉन्फ्रेंस को, इंदौर के ये अंदर है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। मीटिंग को करने वाले जो जो संस्था हैं और एक तरह से जो जो डेलीगेट हैं उसमें आपका, अ, जो मेंशन है वो है आपका environment ministry, Madhya Pradesh wetland authority और इंदौर सिटी। इन तीनों के सम्मेलन से इसको एक तरह से ऑर्गेनाइज किया गया कॉन्फ्रेंस को। इंदौर और भोपाल ये रामसर वेटलैंड सिटीज़ के तौर पे इनको रिकग्निशन मिल सकता है, इस बारे में इसमें डिसीजन लिए गए हैं। तो ध्यान रखेंगे इस फैक्ट को, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपकी। यहाँ पे दे दिया गया है ये सब आपको हिंदी के अंदर। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, who has been announced to be awarded the Bharat Ratna by the government? तो करेक्ट आंसर आपके पास है लाल कृष्ण आडवाणी जी को भारत रत्न देने की घोषणा की है, अ, अ, वर्तमान सरकार ने। तो आपका आंसर हो गया B, B is the right answer. ठीक है, लाल कृष्ण आडवाणी जी को मिलेगा भारत रत्न। लाल कृष्ण आडवाणी जी को बात करें तो भारत रत्न देने का जो है वो निर्णय लिया गया है पीएम मोदी के द्वारा। इन्होंने पीएम मोदी के द्वारा निर्णय नहीं लिया है, इन्होंने अनाउंस किया है 2024 के लिए। तो लाल, अच्छा आप लोग मुझे आंसर बताएंगे, आप वैसे तो आपको भी अगली स्लाइड में इसके सारे आंसर मिल ही जाएंगे, पर मैंने आपको लास्ट क्लासेस में एक और व्यक्ति का नाम बताया था, वो कौन-कौन है दो व्यक्ति जिनको भारत, भारत रत्न देने का निर्णय लिया गया है, आप कमेंट में बता सकते हैं। लाल कृष्ण आडवाणी का जन्म हुआ था नवंबर 8 1927 कराची के अंदर, और ये एक इंडियन पॉलिटिशियन रहे हैं शुरुआत से ही।
भारतीय जनता पार्टी के एक तरह से इन्होंने मेन लीडर के रूप में काम किया है। इन्होंने 2002 से 2004 के बीच में डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर के रूप में भी काम किया था। 2015 में इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, जो है देश का दूसरा सबसे सर्वोच्च सम्मान। ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ें दे दी गई हैं आपको हिंदी में। अगला यहाँ पे हम देखेंगे भारत रत्न के बारे में। तो भारत रत्न से आप देख सकते हो ये हाईएस्ट नेशनल सिविलियन अवार्ड है। ठीक है, और भारत का दिया जाता है, राष्ट्रपति जो है वो उसको एक तरह से देते हैं। इसके अलावा पीपल का ये पत्ता होता है जिसका, जिसको हम लोग भारत रत्न बोलते हैं, और इसके ऊपर सन की इमेज बनी हुई होती है। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आपसे कभी पूछा जा सकता है। पीपल का पत्ता होता है भारत रत्न जो हम देते हैं, और उस पर सन की इमेज आपकी लगी हुई होती है। भारत का नेशनल मोटो सत्यमेव जयते इसके ऊपर मेंशन होता है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन हैं। इस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो इसकी शुरुआत हुई थी 1954 में, अब से 70 साल पहले, और सबसे पहले तीन व्यक्तियों को ये सम्मान दिया गया था, जिसमें आपके इंक्लूड हैं सी राजगोपालाचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सी वी रमन। ठीक है, लास्ट अवार्ड जो 2024 में दिए गए हैं वो हैं आपके कर्पूरी ठाकुर। तो दो लोग जो मैंने आपको नाम बताए थे वो लाल कृष्ण आडवाणी जी को मिला करके हैं। ठीक है, तो इन्हीं दोनों लोगों को भारत रत्न देने का निर्णय लिया गया है। और अभी हम देख सकते हैं कि कितने और मतलब एक नया नाम और जुड़ सकता है, क्योंकि आपको ध्यान रखना है साल में सिर्फ तीन लोगों को ही भारत रत्न से सम्मानित किया जा सकता है। This was the question asked in UPSC paper. तो मैक्सिमम तीन लोगों को भारत रत्न दिया जा सकता है, दो को मिल चुका है। लेट्स होप क्या पता कोई तीसरा भी हो जिसको ये मिले। टोटल अब तक अगर बात करें तो पचास लोग हैं जिनको हम भारत रत्न से सम्मानित कर चुके हैं। ओके, अगला क्वेश्चन हमारे पास है यहाँ पे, who has been appointed as the new chairman of TRAI. TRAI की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है कुछ एसएससी लेवल एग्जाम्स में, telecom regulatory authority of India. तो इसके नए जो आपके अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है अनिल कुमार लाहोटी, यानी कि बी आपका सही आंसर है। यहाँ पे देखेंगे इनके बारे में, former railway board chief Anil Kumar Lahoti बन गए हैं आपके चेयरमैन ट्राई के, तीन सालों के लिए इस पद को संभालेंगे। इसके अलावा ट्राई के चेयरमैन की बात करें तो इससे पहले ये पद जो मेनली संभालने का काम था वो किया था पी डी वघेला ने, और इन्होंने अपनी सीट खाली कर दी थी 2023 के अंदर नवंबर में। ठीक है, तो जो मतलब इन्होंने अपना जो कार्यकाल है वो दो साल में पूरा किया। इसके बाद दो महीने के लिए मीनाक्षी गुप्ता जी ने इस पद को संभाला था और मीनाक्षी गुप्ता जी को रिप्लेस करेंगे लाहोटी साहब। ठीक है, तो बी आपका करेक्ट आंसर हो गया। तो आपके नए मेंबर बन गए हैं, ट्राई के नए हेड बन गए हैं अनिल कुमार लाहोटी। ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको समझ में आ गई होंगी, मुझे उम्मीद है। यहाँ पे दे दिया गया है ये सब आपको हिंदी के अंदर।
अगला क्वेश्चन हमारे पास है, where is the Dras winter carnival 2024 taking place? Correct answer आपके पास है लद्दाख, यानी कि बी आपका सही आंसर है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो इवेंट है इसका नाम मैंने आपको पहले बता दिया, द्रास विंटर कार्निवल 2024 जश्न फतेह, इसको आप उर्दू के लैंग्वेज में ऐसे समझ सकते हैं। लोकेशन है इसकी कारगिल, स्पेसिफिकली अगर पूछा जाए तो लद्दाख के अंदर होगा ये। डेट अगर देखें तो 1 से लेकर के 6 फरवरी के बीच में इसको संपन्न किया जाएगा। थीम है celebrating life in second coldest inhabited place in the world. ध्यान रखना ये दुनिया का दूसरा सबसे ठंडा स्थान है। कोलेबोरेटर की बात करें तो कौन-कौन इसमें शामिल है, लोकल कम्युनिटी के साथ-साथ इंडियन आर्मी इस जो इवेंट है इसको एक तरह से पूरा कराने में हेल्प कर रही है। द्रास को हम लोग जानते हैं गेटवे ऑफ लद्दाख के रूप में। इसके अलावा हम देख सकते हैं ओमियाकोन रशिया का एक स्थान है जिसको हम लोग दुनिया के सबसे ठंडे स्थानों के रूप में जानते हैं, और दूसरा सबसे ठंडा स्थान हमारे पास है लद्दाख के अंदर, ठीक है, जिसको हम जानते हैं कारगिल के नाम से। नेक्स्ट आपके पास ये चार सारी चीज़ें दे दी गई हैं हिंदी के अंदर, और यहाँ पे हमारे पास हैं कुछ पॉइंटर न्यूज़ जिसको हम इस प्रकार देखेंगे। उत्तराखंड पुलिस ने स्मार्ट गश्त के लिए सेल्फ बैलेंसिंग ई स्कूटर अपनाए हैं, तो ये अपनाने वाले ये आपका पहला इस राज्य बन गया है जहाँ पे इस तरह की शुरुआत की गई है, तो ये न्यूज़ आपकी देखने वाली है। अगला आपके पास है Abhinav Bindra selected as torch bearer for the 2024 Paris Olympic, ठीक है, तो अभिनव बिंद्रा 2024 में पेरिस ओलंपिक के लिए मशाल वाहक के रूप में इनको चुना गया है। तो जैसा कि आपको पता है 33वें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक आपके होने वाले हैं पेरिस फ्रांस के अंदर 2024 में, और इसके अलावा थर्टी फोर्थ और थर्टी फिफ्थ ग्रीष्मकालीन ओलंपिक भी आपके डिसाइड हो चुके हैं। मैं आपको डेटा दे देता हूं, आप ध्यान से सुन लीजिए। 34 जो हैं ये होंगे आपके लॉस एंजलिस अमेरिका के अंदर, ठीक है, ध्यान से सुन लो, लॉस एंजलिस अमेरिका के अंदर होंगे 2028 में। इसके अलावा जो हमारे थर्टी फिफ्थ ग्रीष्मकालीन ओलंपिक हैं इसको किया जाएगा ब्रिस्बेन के अंदर, ठीक है, ब्रिस्बेन में इनको सेलिब्रेट किया जाएगा। इसके और ये ब्रिस्बेन कहाँ पे है आपका, ऑस्ट्रेलिया के अंदर। दो आप एक चीज़ और ध्यान रखना, ट्वेंटी फिफ्थ ग्रीष्मकालीन ओलंपिक भी आपके डिसाइड हो गए हैं, ये होंगे आपके इटली में, और इटली में भी दो जगह मेंशन है आपके पास, मिलान और कोर्टिना, ठीक है, मिलान और कोर्टिना में ये होंगे 2026 के अंदर। आपके अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल जो होने हैं देश के वो भी आपके 2024 में ही होंगे उत्तराखंड के अंदर। इसके अलावा आपका नौवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप भी 2024 में ही होगा अमेरिका और वेस्ट इंडीज़ के अंदर। इसको आप वीडियो को पीछे करके दोबारा सुन सकते हैं। महिलाओं का जो डिसाइडेड है वो बांग्लादेश में होगा 2024 के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है यहाँ पे इंडिया ने लॉन्च किया है UPI payment at Eiffel Tower in Paris. इस न्यूज़ को मैंने आपकी शुरुआती क्लासेस में मेंशन किया था और हाल ही की ये न्यूज़ है, यानी कि कल की आपकी न्यूज़ है जब इसकी शुरुआत पेरिस के आईफिल टावर पे शुरुआत कर दी गई है। ओके, यहाँ पे है आपके पास क्वेश्चन ऑफ द डे। ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया था कल की क्लास में और ये है आपका होमवर्क, कमेंट में जाकर के भर दो इसका आंसर। क्वेश्चन है, थंथाई पेरियार वन्यजीव अभयारण्य जिसे हाल ही में समाचारों में देखा गया, यह किस राज्य में स्थित है? होप सो लो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा और जैसा भी लगा इसको आप कमेंट में बताएंगे। Don't forget to subscribe and like the video. आप शेयर करें इसको अपने दोस्तों के साथ। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.